आन सब्काइब इस소 को इन से मुल्य हैं और नगेरा पहाल में और मोलत देरप्लेम estado हुँड़ीलियं हां की हारलड में से महीं हो जाएं खाल सब्क्राइब ओशंड़ीजनराई हुआ हैं के उपर है तो यहां पर इस रोड के उपर प्लॉड का रेट अभी भी एक रोड प्लस का है जी बिस्विल्ला रख्माद रही मैं शेखासी में सार अपने नहें वी लोग के साथ आपी सिर्बर में एक मर्तबा फिर हाजिर हूं बहुत सारे दोस्तों हैं को पूछ रहे थे कि अपर टाइप हो गया तो प्रॉप वाइज आपने वी लोग नहीं बनाया तो जी आज हम भी एचे गुजरावाला पे फोकस करते हैं वी लोग बनाते हैं वी लोग स्टार्ट करने से पहले डेफिनिट्ली पूरे पाकिस्तान की रियर स्टेट की मार्केट में इस वक्त बह अब जाती है और पांच मर्ला तुड़ी सी हार्टूप फंड है अगर हम तीस लाग फे में ढूने जाएं कर तीस और साड़े कर दिस में एजी ली अवेलेबल हो जाती है आई है आई है चलते हैं प्लाट्स की तरफ और ब्लॉक वाइज जो है अपना वी लोग स्टार्ट क अच्छी यह जो गुजराम वाला में जैसा कि आपको पता है जीडी रोड से इंटर्स है पहले कमर्शल जॉन तू साउथ और नौर्ट से गुजरते हुए कमर्शल जॉन थरी उसके बाद यह जो ऑपन पैच दिखाया हुआ है उसके बाद यह भी ऑपन है यह भी ऑपन है इसके फिर होने का इंतजार पिछले तीन साल चार्ट साल से किया जा रहा है जो कि अभी तक चो है वो यहां पे अभी तक कुछ समझ नहीं आ रहा थी यहां पे क्या होने वाला है जो कि बड़ी वीजन है डियाचे गुजराम वाला में रेड्स में कमिन गाने की वज़ा बन एक वक्त था कि 80,000,000 रपे में भी प्लाट नहीं मिलता था लेकिन अभी एजिली 60-65,000 रपे में यहां पे प्लाट अवेलेबल हो जाता है यह वाला जो पांच मरला एरिया है यहां पे एजिली प्लाट जो है वो 34,000 रपे से लेके और 38,000 रपे के दर्मियान आपकी मंद चाही लोकेशन जो है वो अविलेबल हो जाती है अब हम आते हैं जी ब्लॉक की तरफ जी ब्लॉक में से सेंटरल कमर्शल एरिया है इसके स्टांडिंग में दस मरला और एक कनाल के प्लॉट है जी ब्लॉक का मैक्सिमम रेज जो था वो एक करोड तीस से 35,000 रपे था से 90,000 रवे के दरम्यान आ गया है और जो जी टू और जी वन जो है यह जो दस मरले के पैश है यहां पे साथ से 35,000 रवे में इजी ली प्लॉट अविलेबल हो जाता है जी अब आते हैं हम एल ब्लॉक में ब्लॉक में भी तकरीबा दूला जहान है जी ब्लॉक जैसा लेकिन अपर वाला पार्ड जो है यह में 200 फिट वाइड रोड के ओपर है तो यहां पर इस रोड के उपर प्लॉट का रेट अभी प्लॉट प्लस का है अदर्माद अगर हम नीचे की तरफ जाएं तो यहां पी बड़ी एजिली हमें 85 के प्लस माइनस में प्लॉट मिल जाता है और कहा यह जारा था कि इसकी बैक साइड पर एसके रिटेन और कैंट का एरिया है तो इसलिए M ब्लाग को तोड़ा सा इसका एड़वांटिज रहे गा लेकिन फिलाल बहुत सारी क्यास रहή हैं के यह लोकेरियों की यह लोस्तारी ही न रहे है उसके बाद हम चलते हैं के ब्लॉग में जो सबसे बड़ा एरिया है के ब्लॉग का पांच मरले का यहां पे 28 लाक रुबे से लेके और 34 लाक रुबे की रेंज में डिपेंड डॉन लोकेशन आपको इजिली प्लॉट अविलेबल हो जाते हैं और उसके साथ ही के ब्लॉग का के वाना यह आठ मरले का एरिया है यहां पे इजिली प्लॉट 40-45 लाक रुबे में कास्ट आफ लेंड पे अविलेबल हो जाते हैं दोस्तों कोशिश यही होती है कि जो सब्सक्राइब करते हैं कि अब आने वाला की सूर्तियाल और पाक्सान की मार्केट का भटा बैठा हुआ है तो हम यह नहीं क्या सकते हैं कि गुज्रावला की मार्केट में सब्सक्राइब करते हैं कि अब आने वाला जो वक्त है कि अच्छा वक्त साबित हो जाज़त दीचेगा नहीं कि लोगों साथ दुबारा हादि होंगे अल्ला हाफिस